इस तजरुबे में हम हिपाज़त अज़ हरकत को देखेंगे, इसके लिए हमको क्रेजी बॉल रबर की गेंदों की जरुरत होगी एक सुई से गेंद के अंदर पहले धागा पिरोएं, धागे के एक सिरे पर गाड बांदे जिससे गेंद नहीं निकलेगी इसी तरह दूसरी गेंद में भी धागा पिरोएं, अब यह होगा कि एक धागे के दोनों सिरो पर दो गेंदे लटकी होंगी इसी तरह से कई जोडिया बनाएं पहले अलके और भारी गेंदों की सबसे पहले बिल्कुल एक बराबर गेंदे ले और इनको धागे से लटकाएं जब एक गेंद को दूसरे की तरफ लाएंगे तो टकराओ की वज़े से दपा करेंगी दोनों की हरकत अंदाजन एक जैसी होगी अगर एक गेंद बड़ी होगी, दूसरी छोटी होगी, एक भारी और एक खल्की होगी तो हल्की वाली टकरा कर ज्यादा दूर तक जाएगी यहां पर हमें इपाज़त अजहर कर दिखाई देता है अब आखरी तज्रुबे में हम एक भारी गेंद लेंगे और एक खल्की टेबल टेनिस वाली गेंद लेंगे टेबल टेनिस वाली गेंद टकराने के बाद में चूके हल्की होगी तो वो ज्यादा दूर फैंकी जाएगी यहां भी आम को हिफाज़त हजार कर दिखाई देता है